राम दोस्तों, सतपाल डॉक्टर ब्लॉग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सभी साथी बिल्कुल स्वस्थ और कुशल मंगल होंगे। और आज जिस विषय के मैं बारे में आपसे बातचीत करने के लिए सामने हाजिर हुआ हूँ, वो है जैविक खेती। जैविक खेती के बारे में कई बार कईयों के मन में सवाल पैदा होता है कि जैविक खेती है क्या? कि जैविक खेती वो है जो जीवों के अवशेषों और जो वनस्पति का जो होती है, उसका जो तालमेल होता है, उसी को कहते हैं जैविक खेती, जो जहर मुक्त खेती होती है, जिसमें कोई पेस्टिसाइड वगैरह का नहीं प्रयोग किया जाता, डीएपी, यूरिया ऐसी चीज़ों का नहीं प्रयोग किया जाता। उन चीज़ों को से जो समन्वय से जो तैयार होती है, उसको कहते हैं जैविक खेती। और जैविक खेती कब हुई स्टार्ट, इसके बारे में बताता हूँ मैं आपको। पहले देसी खेती हुआ करती थी, काफ़ी लंबे टाइम पहले की बात है। तो सन तिरसठ के आसपास हरित क्रांति आई। उससे पहले देश में काफ़ी मतलब अनाज की कमी हुआ करती थी। पहले किसान गोबर और जो फ़सलों का जो अवशेष होते थे, उनसे खेती बाड़ी किया करते थे। और आज भी उसी चीज़ की आवश्यकता है तो फ़सलों में सारी चीज़ों की भरमार हुआ करती थी। उसके बाद में जब सन तिरसठ के बाद में हरित क्रांति आई, हरित क्रांति में यूरिया, डीएपी, पेस्टिसाइड इन चीज़ों का प्रयोग चालू हुआ। नए नए बीज आए, उसमें हाइब्रिड बीजों की ज़्यादा भरमार हुई। तो उस टाइम अनाज भी काफ़ी देश के अंदर बढ़ा। तो इसके साथ अपने स्टार्ट हुई। उस टाइम कमी भी थी अनाज की देश के अंदर तो ज़रूरत थी उस टाइम इन चीज़ों की। तो उसके बाद में अपने अनाज भरपूर होने लगा, पर उससे एक नुकसान भी चालू हुआ। ऐसे जो पेस्टिसाइडों का जब प्रयोग चालू हुआ तो उसके, उससे कैंसर को बढ़ावा मिला। और आज के टाइम में कैंसर आम खास एक बीमारी बहुत ज़्यादा लोगों को है और जिसका कोई सलूशन भी नहीं है। तो उस टाइम अपने को ज़रूरत पड़ी है कि जैविक jaivik kheti करें। जैविक खेती में गोबर का आप प्रयोग कर सकते हैं, डीकम्पोजर आ चुका है, उससे काफ़ी चीज़ें तैयार होती है, जिसमें जिब, जिब्रेलिक एसिड है, माइक्रो न्यूट्रंस है, जिनका प्रयोग करके आप अच्छी खेती बाड़ी कर सकते हैं और अपने परिवार को एक अच्छा खाने को अनाज और सब्जियां वगैरह सब चीज़ें आप और देश को भी सबको एक अच्छा अनाज, अच्छी चीज़ें मिल सकती है। क्योंकि जो जैविक से पहले जो बीच में पेस्टिसाइड का अंधाधुंध जो प्रयोग हुआ है, उससे ज़मीनों में कुछ नहीं रहा, ज़मीनों की बिल्कुल जो ताकत है, जो फ़सलों को पैदा करने की क्षमता है, वो काफ़ी हद तक क्षीण सी हो चुकी है। पॉल्यूशन भी इतना ज़्यादा होता जा रहा है, बीमारियाँ कैंसर जैसी और भी बहुत बीमारियाँ, हार्ट से रिलेटिव बीमारियाँ, शुगर जैसी बीमारियाँ, कितनी ही बहुत ऐसी बीमारियाँ हैं जो अपने घर घर में होती जा रही है। तो उससे बचने के लिए अपने को जैविक खेती की बहुत ही ज़रूरी है। क्यों आज के टाइम में देश में अनाज की इतनी कमी नहीं है क्यों अपना देश इतना भरपूर है, अगर कई देशों को औरों को भी अपना अनाज देते हैं, फिर भी देश में अनाज की कमी नहीं है, अनाज बहुत है। तो अब ज़रूरत है अपने परिवार को, समाज को, देश को एक अच्छा खाना देने की। तो इसलिए अपने को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि अपन जैविक खेती को बढ़ाए, बढ़ावा दें। तो आप इतना डीकम्पोजर के बाद आया है, अब नया ओ डब्ल्यू डी सी जो पहले जो डीकम्पोजर था उससे काफ़ी मतलब अच्छा एक है जो फ़सलों को तैयार करने में बहुत ही सहायक है। तो धन्यवाद करूँगा माननीय कृष्ण चंद्रा जी का, जिन्होंने, जिनके सहयोग से ये तैयार हुआ। अब जैविक खेती करना बहुत ही आसान हो गया है, क्योंकि फ़सलों को जो अवशेष वगैरह है, उनको फ़सल के अंदर गलाना और पौधे को एक पोषकता प्रदान करने में, क्योंकि इससे जो तैयार मटेरियल बहुत ही आसानी से मतलब तैयार हो सकते हैं और अपने परिवार और समाज को अच्छा खाना पा दे सकते हैं अच्छा अनाज दे सकते हैं। तो ये है जैविक खेती। तो आज का वीडियो इतना ही। अगर आपको वीडियो मेरा पसंद आए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। सतपाल डॉक्टर ब्लॉग्स के नाम से अपना चैनल है। तो आज का वीडियो इतना ही। मेरा मोबाइल नंबर है nine eight one three eight two double eight five six. जय हिंद, जय जवान, जय किसान, जय हिंद दोस्तों। पहले किसान गोबर और जो फ़सलों का जो अवशेष होते थे, उनसे खेती बाड़ी किया करते थे और आज भी उसी चीज़ की आवश्यकता है। तो फ़सलों में सारी चीज़ों की भरमार हुआ करती थी। उसके बाद में जब सन तिरसठ के बाद में हरित क्रांति आई, हरित क्रांति में यूरिया, डीएपी, पेस्टिसाइड, इन चीज़ों का प्रयोग चालू हुआ। नए नए बीज आए, उसमें हाइब्रिड बीजों की ज़्यादा भरमार हुई। तो उस टाइम अनाज भी काफ़ी देश के अंदर बढ़ा। तो इसके साथ अपने स्टार्ट हुई।